We are ESZians.
Welcome to our channel ESZ Academy. मैं दीपक कुमार सिंह। मैं आप लोग को मगध के राजवंश के बारे में, डायनेस्टी के बारे में बताए थे, जिसमें हर्यक वंश, शिशुनाग वंश और नंद वंश के बारे में आपको बताए थे। अब हम शुरू कर रहे हैं नंद वंश के ही समय आक्रमण होता है, विदेशी आक्रमण होता है, ठीक है। तो पहला आक्रमण भारत पर प्रथम विदेशी आक्रमण ईरानियों का होता है। 518 बीसी में प्रथम आक्रमण कौन करता है? ईरानी करते हैं। अगर पूछेगा कि भारत पर सर्वप्रथम आक्रमण कौन करता है, तो ईरानी ही करते हैं। कब? 1518 बीसी में डेरियस प्रथम के नेतृत्व में चढ़ाई हुआ था भारत पे, ठीक है। और ये पश्चिमोत्तर जो प्रांत है उसको जीता था। उसके बाद जो खरोष्टी लिपि है, जो कि बाएं दाएं से बाएं लिखी जाती है, ये ईरानियों का ही then है। आपको पता होगा कि ये ब्राह्मी लिपि है, ब्राह्मी लिपि बाएं से दाएं लिखी जाती है और खरोष्टी लिपि जो होती है दाएं से बाएं लिखी जाती है। ये जो खरोष्टी लिपि है ये ईरानियों की ही then है। उसके बाद नेक्स्ट आक्रमण सिकंदर का होता है। सिकंदर का मकदूनिया का मकदूनिया प्रांत का निवासी होता है। इसके पिता का नाम फिलिप होता है, ठीक है। ये तीन सौ उनसठ बीसी में शासक बनता है और तीन सौ उनतीस बीसी में इसकी मृत्यु हो जाती है, ठीक है। तीन सौ उनतीस बीसी में सिकंदर यूनान का शासक बनता है, मकदूनिया का शासक बनता है। और उसका बचपन से ही इच्छा था कि पूरे भारत पर, भारत पे विजय, पूरे विश्व में विजय का झंडा फहराया जाए, ठीक है। तो इसने देखा कि भारत को भी हम जरूर जीतेंगे और जीतने के लिए वो भारत पर आक्रमण किया 326 बीसी में, ठीक है। 326 बीसी में उसने हाइडेस्पिज के युद्ध में या झेलम, झेलम का प्राचीन नाम था वितस्ता, वितस्ता के युद्ध में पोरस को पराजित किया। देखिए दोस्तों, पोरस पराजित हुआ या नहीं, जो प्राचीन इतिहास जो लिखा गया वो विदेशियों द्वारा ही लिखा गया है। हम लोग का इतिहास भारत में लिखने का शुरू होता है जब आपका राजतरंगिणी आता है, जो कल्हण लिखता है, कश्मीर की इतिहास का शुरुआत वहाँ से होता है। उसके पहले प्लूटार्क, स्ट्रेबो, जस्टिन, ये सब इतिहास, मेगास्थनीज, ये सब इतिहास को लिखे हैं। तो उन्होंने देखा कि सिकंदर विश्व विजयी था, अगर वो हार जाएगा तो पूरे विश्व में उसका क्या प्रभाव पड़ेगा, इसीलिए उसको दिखाया गया कि पोरस पोरस सिकंदर से हार चुका था। ठीक है, इसकी मदद किया था सिकंदर का मदद तक्षशिला का शासक आम्भी था। वो वो मदद करता है सिकंदर का और सिकंदर का मदद करता है जिससे, जिसके कारण पोरस पराजित हो जाता है। ठीक है, आप पूछता है सिकंदर जो था घनानंद के समकालीन था। जब वो आक्रमण किया तो उस समय Magadha Dynasty पे घनानंद शासन कर रहा था। ठीक है, तो ये क्वेश्चन यहां से बनता है कि घनानंद किसके, सिकंदर किसके समकालीन था, तो घनानंद के समकालीन था। ठीक है, यह कुल उन्नीस महीने भारत में रहा दोस्तों। यह भी क्वेश्चन पूछता है कि सिकंदर भारत में कितने महीनों तक रहा, तो उन्नीस महीनों तक भारत में रहा। उसके बाद क्या हुआ दोस्तों कि सिकंदर की सेना लड़ते लड़ते थक चुकी थी और मार्ग में ब्यास नदी पड़ता था, जिससे ब्यास नदी पार करने से उसकी सेना क्या करती है कि इनकार कर देती है। ठीक है, इनकार करने के कारण वो आगे बढ़ नहीं पाता है। और एक और दूसरा कारण है कि जो मगध होता है उसमें नंद नंद जो होता है राजा, उसकी सेना बहुत बड़ी होती है, विशाल लाखों लाखों में सेना थी, जिसके कारण वो उसके जो सैनिक थे वो आगे बढ़ना नहीं चाहते थे। ठीक है, इसने दो नगर भी बसाए थे, निकैया जिसको विजयनगर कहा जाता है, और एक उसका घोड़ा था बुकफेला, उसके नाम पर बुक, बुकेफाल नामक शहर को बसाया जो कि झेलम नदी पर है। ठीक है, इसके साथ सेनापति थे, ये भी पूछता है जल सेनापति निर्याकस था और सेलुकस निकेटर जो था स्थल सेनापति था। उसके साथ में ओनोसिक्रेटस, अरिस्टोबुलस इत्यादि सैनिक थे। ठीक है, आक्रमण का प्रभाव क्या पड़ा हमारे देश पे, तो आक्रमण का प्रभाव कुछ नहीं पड़ा। सिकंदर हवा की तरह आया और हवा की तरह गया, कोई भी भारत में कोई भी साम्राज्य स्थापित न कर सका और भारत के बाहर ही उसके स, उसके जो सैनिक थे उनको साम्राज्य मतलब जो छोटे छोटे क्षेत्र जीते हुए थे उसको वापस देकर वो लौट जाता है। ठीक है, और भारत अपवर्तित रहता है।
सिकंदर स्थल मार्ग के द्वारा 325 बीसी में वो लौट जाता है, वापस लौटता है तथा सिकंदर की मृत्यु 326 बीसी में 33 वर्ष की अवस्था में बेबीलोनिया में हो जाती है। ठीक है दोस्तों, हम आपको नंद वंश के बारे में बताए थे। नंद वंश के बाद ही घना घनानंद के समय में ही विदेशी आक्रमण होता है, सिकंदर का आक्रमण होता है। तो इसी समय हम बता दिए कि सबसे पहले भारत पे आक्रमण कौन करता है? ईरानी करते हैं, उसके बाद सिकंदर करता है। ठीक है, इसके बाद हम जब मगध साम्राज्य के बारे में पढ़ा रहे हैं, जब मगध साम्राज्य, शुंग वंश, कण्व वंश, सातवाहन वंश पढ़ा लेंगे, उसके बाद आपको एक जगह वीडियो में मैं आपको बौद्ध ग्रंथ, बौद्ध धर्म और जैन धर्म के बारे में आपको लेक्चर प्रदान करेंगे। ठीक है, तो मौर्य वंश की जानकारी हमको कैसे प्राप्त होती है, तो आइए देखते हैं। मौर्य वंश की जानकारी, मौर्य वंश का समय है 322 बीसी से लेके 185 बीसी तक। ठीक है, इस मौर्य वंश के बारे में जानने का स्रोत साहित्यिक स्रोत है और एक पुरातात्विक स्रोत है। साहित्यिक और स्रोत में अर्थशास्त्र, जिसके लेखक कौटिल्य हैं, विष्णुगुप्त या कौटिल्य या चाणक्य, सब एक ही नाम है, एक ही व्यक्ति हैं। इनके द्वारा हमको मौर्य वंश के बारे में पता चलता है। ठीक है, दूसरा स्रोत है इंडिका, जिसने मेगास्थनी ने लिखा है। मेगास्थनी चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में आता है। आपको बताएंगे सेल्यूकस निकेटर राजदूत भेजता है मेगा मेगास्थनीज को चंद्रगुप्त के दरबार में, उसी ने लिखा है कौन सा? इंडिका लिखा है। इससे मौर्य की मौर्य युगीन जानकारियां हमको प्राप्त होती है। तीसरा है मुद्रा राक्षस। ठीक है दोस्तों, मुद्रा राक्षस विशाख दत्त लिखा है और इससे भी हमको मौर्यकालीन जानकारियां हमको प्राप्त होती है। ठीक है, उसके बाद पुराण, जो हमारे पुराण है, पुराण से हमको भी जानकारियां मिलती हैं, मौर्ययुगीन जानकारियां हमको मिलती है। इसके अंतर्गत और बौद्ध ग्रंथ और जैन ग्रंथ से भी हमको मौर्ययुगीन जानकारियां हमको प्राप्त होती है। और दो ग्रंथ हैं, श्रीलंकाई ग्रंथ हैं, दीपवंश और महावंश, जिससे हमको पता चलता है कि अशोक ने अपने निन्यानवे भाइयों की हत्या करके मगध की गद्दी पर बैठा था और और अन्य जानकारियां भी हमको दीपवंश और महावंश से हमको प्राप्त होती है। अब पुरातात्विक स्रोत में अशोक के अभिलेख के द्वारा हमको जानकारी मिलता है। ठीक है, उसके बाद भवन, भवन पटना में पाटलिपुत्र में कुमरार पार्क था, वहाँ राजमहल था और आज भी उसके अवशेष कुछ मौजूद हैं, उससे हमको जानकारी मिलती है मौर्ययुगीन।
स्तूप में सांची का स्तूप अशोक ने कम से कम चौरासी हजार स्तूप बनवाया था। इन स्तूपों से हमको मौर्ययुगीन जानकारियां मिलती है। गुफा बनवाया था बराबर नामक गुफा में कर्ण चौपार, सुदामा गुफा इत्यादि गुफा अशोक ने बनवाया था। इससे भी हमको क्या मिलता है, मौर्य काल की जानकारी हमको इससे भी प्राप्त होती है। इसके बाद हुआ मृदभांड, ठीक है। उसके बाद एक अभिलेख है जूनागढ़ अभिलेख, जो कि शक राजा रुद्रदामन है, ठीक है। यह बताता है कि चंद्रगुप्त मौर्य ने गिरनार में सुदर्शन नामक झील का जीर्णोद्धार करवाया था, मतलब सुदर्शन नामक झील बनवाया था। यही जूनागढ़ अभिलेख संस्कृत में प्रथम संस्कृत अभिलेख जूनागढ़ अभिलेख है, ठीक है। उसके बाद हम आते हैं चंद्रगुप्त मौर्य के बारे में जानते हैं। तो चंद्रगुप्त चाणक्य की सहायता से चंद्रगुप्त कैसे मिला चाणक्य को, तो चाणक्य घनानंद से सहायता मांगने के लिए गए थे, उसने सहायता नहीं दिया और उनका अपमान किया, जिससे उन्होंने बोला था कि मैं इस नंद वंश को समाप्त करके ही रहूंगा। और वो जा रहे थे रास्ते में और विंध्य के जंगल में चंद्रगुप्त मौर्य को राजकीलम नामक खेल खेलते हुए वो देखते हैं और उससे वे काफ़ी प्रभावित होते हैं और उसे एक हजार कसा पण में खरीद कर वो वो उससे तक्षशिला ले जाते हैं। आप जानते होंगे कि तक्षशिला का ही प्रोडक्ट थे चाणक्य, तो वो वहाँ पे ले जाते हैं, तक्षशिला में ले जाते हैं और उनका शिक्षा दीक्षा इत्यादि उनको कराते हैं, ठीक है। तो चाणक्य की सहायता से चंद्रगुप्त मौर्य मौर्य वंश की स्थापना करता है। 322 बीसी में मगध की राजगद्दी पे बैठते हैं, ठीक है। अब यह आता है कि कई उनकी जाति क्या थी, चंद्रगुप्त मौर्य की जाति क्या थी। तो चंद्रगुप्त मौर्य को जैन तथा बौद्ध ग्रंथों के अनुसार चंद्रगुप्त मौर्य पिपली वन के मौर्य का राजकुमार थे, ठीक है। पर मुद्रा राक्षस, कथा सरिता सागर, पुराण इत्यादि में चंद्रगुप्त को शूद्र माना गया है। क्या माना गया है? तो शूद्र माना गया है। मुद्रा राक्षस के लेखक विशाख दत्त भी उसको शूद्र ही बोलते हैं, ब्रिसल बोलते हैं, ब्रिसल मतलब कुलहीन बोलते हैं। एक जस्टिन यूनानी विद्वान था, वो भी बोलता है कि चंद्रगुप्त मौर्य जो थे कुलहीन थे, यानी छोटे जाति के थे। पर जो जैन ग्रंथ और बौद्ध ग्रंथ है उसको सबसे ज्यादा प्रमाणिक माना गया है और उसके अनुसार चंद्रगुप्त मौर्य को क्षत्रिय माना जाता है, ठीक है।
तो बौद्ध ग्रंथ के दिव्य वदान के अनुसार बिंदुसार तथा अशोक अपने को क्षत्रिय माने हैं। तो ज़ाहिर सा बात है कि चंद्रगुप्त मौर्य भी क्या होगा? क्षत्रिय होगा। ठीक है? चंद्रगुप्त मौर्य का जन्म 345 बीसी में होता है। इसकी माता का नाम मुरा तथा इनकी पिता का नाम नंद राजा होता है। ठीक है? चंद्रगुप्त के राज्यरोहण की तिथि 322 बीसी है। चंद्रगुप्त मौर्य की यूनानी ग्रंथों के अनुसार चंद्रगुप्त मौर्य के अन्य नाम है, जैसे चंद्रगुप्त मौर्य को सेंड्रोकोटस कहा गया है। सेंड्रोकोटस स्ट्रेबो एरियन तथा जस्टिन ने चंद्रगुप्त मौर्य को सेंड्रोकोटस कहा है। तो पूछ पूछ देता है एग्ज़ाम में कि चंद सेंड्रोकोटस किस सम्राट को कहा गया है? तो सेंड्रोकोटस चंद्रगुप्त मौर्य को कहा गया है। इसके बाद एक अन्य नाम है एंड्रोकोटस, जिसका पुष्टि एपियानस और प्लूटोर्क ने किया है कि चंद्रगुप्त मौर्य का नाम एंड्रोकोटस भी था। एक है सेंड्रोकोप्टस, ये नाम दिया है निर्याकस, वही जो सिकंदर का जल सेनापति होता है निर्यासक निर्याकस, उसी ने नाम दिया है सेंड्रोकोप्टस। ठीक है, 28 फरवरी सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी में विलियम जोन्स ने बताया कि ये जो तीनों नाम है वो चंद्रगुप्त मौर्य के ही नाम है। अब हम पढ़ेंगे चंद्रगुप्त की उपलब्धियों के बारे में। तो चंद्रगुप्त क्या होता है कि घनानंद को पराजित करके, सॉरी, चंद्रगुप्त मौर्य ने चाणक्य की सहायता से एक विशाल सेना तैयार करता है और सर्वप्रथम वो मगध पे आक्रमण करता है, जिसमें वो पराजित हो जाता है। दोस्तों, पराजित हो जाने के बाद एक कथा है महाबोधि महाबोधि जो ग्रंथ है उसमें वंश में बात है कि क्या होता है कि एक बालक बीस से रोटियां खा रहा था, तो उसकी माँ बोलती है और उसका हाथ बार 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 जल रहा था, जिससे उसकी माँ बोल रही थी कि चंद्रगुप्त मौर्य भी वही गलतियां कर रहा है कि सबसे पहले वह मगध पे आक्रमण कर रहा है और वही गलतियां तुम बार बार दोहरा रहे हो, तुम किनारे से रोटी खाओ। और इसी की सीख लेकर चंद्रगुप्त मौर्य सर्वप्रथम वो पंजाब पे, उत्तरी पश्चिमी क्षेत्र पंजाब पे आक्रमण करता है और पंजाब को जीत लेता है। इसके बाद सिकंदर सिकंदर का जो साम्राज्य होता है, जो सिकंदर वापस चल जाता है, जो प्रांत होते हैं वहाँ की जनता अप्रसन्न हो जाती है। अप्रसन्न हो जाती है, इसका फायदा उठाकर चंद्रगुप्त मौर्य पंजाब और सिंध दोनों को विजित कर लेता है। ठीक है, उसके बाद नंद शासक घनानंद के अत्याचार और उसकी धन इकट्ठा करने की लिप्सा से प्रजा तंग आ चुकी थी और वह जो प्रजा थी एक योग्य सम्राट को खोजने में लगी हुई थी। ठीक है, परिशिष्ट वर्मन ग्रंथ में उल्लेख मिलता है कि मगध को विजित करने के लिए मगध को विजित करने के लिए चंद्रगुप्त मौर्य ने एक राजा प्रवर्तक की सहायता ली और उसने मगध पे आक्रमण किया और मगध पे आक्रमण करके नंद सेनापति भद्रशाल को पराजित करके मगध को जीत लेता है और मगध की गद्दी को सुनिश्चित कर लेता है। ठीक है, उसके बाद एक घटना घटती है, सेल्यूकस निकेटर से युद्ध होता है। इसमें क्या होता है कि सेल्यूकस जो बेबीलोनिया का शासक बन बैठा होता है, उसको भी मन सिकंदर की तरह मन में इच्छा हो जाती है कि वह भारत को जीत ले और वह सिंध क्षेत्र से आक्रमण करता है और चंद्रगुप्त से लड़ाई होती है, जिसमें सेल्यूकस निकेटर पराजित हो जाता है और 303 ईस्वी में जाकर सेल्यूकस निकेटर और चंद्रगुप्त मौर्य के बीच में संधि हो जाती है। क्या हो जाती है दोस्तों? तो दोनों में संधि हो जाती है। इस संधि में सेल्यूकस निकेटर अपनी पुत्री हेलेना का विवाह चंद्रगुप्त मौर्य के साथ कर दिया। किसके साथ कर दिया? चंद्रगुप्त मौर्य के साथ कर दिया। चंद्रगुप्त मौर्य भी मौर्य ने भी 500 हाथी सेल्यूकस निकेटर को प्रदान कर दिया। सेल्यूकस निकेटर ने चंद्रगुप्त मौर्य को चार प्रांत दिए। पहला एरिया जिसको बोला जाता है हेरात, दूसरा अराकोसिया कंधार, तीसरा जेंडोरो जेंड्रोसिया मकरान तट और चौथा काबुल। ठीक है, सेल्यूकस निकेटर ने ही अपने राजदूत को चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में भेजा था। उसका नाम था मेगास्थनीज, जिसने इंडिका नामक पुस्तक लिखा था। ठीक है, कहा जाता है प्लूटार्क के अनुसार कि चंद्रगुप्त ने छह लाख सेना लेकर संपूर्ण भारत को रौंद डाला था और इसकी सीमा का विस्तार पश्चिम में हिंदुकुश पर्वत से लेकर पूरब में बंगाल तक, उत्तर में कश्मीर से लेकर दक्षिण में मैसूर तक क्या होता है कि इसका साम्राज्य का विस्तार हो जाता है। ठीक है, और इसका महत्वपूर्ण कार्य यह है कि यह गुजरात के गिरनार में एक सुदर्शन नामक झील नहर का निर्माण करता है, जिसका जानकारी हमको एक अभिलेख है, जूनागढ़ अभिलेख, जो संस्कृत में अभिलेख है, जिसने, जिसको रुद्रदामन ने लिखा था, उससे पता चलता है कि सुदर्शन नामक झील का जीर्णो, सुदर्शन नामक झील का स्थापना किया था चंद्रगुप्त मौर्य ने। ठीक है, उसके बाद इसकी मृत्यु जैन ग्रंथ राजावली के अनुसार जैन संत भद्रबाहु के साथ यह दो सौ अंठानवे बीसी में कर्नाटक के श्रवण बेलगोला में जाता है और कुछ दिन रहने के उपरांत वो संलेखना पद्धति द्वारा मृत्यु प्राप्त करता है। संलेखना पद्धति वह उसे कहते हैं कि जब इंसान को लगे कि मेरा मृत्यु करीब है तो क्या करता है कि भूखे रहने लगता है और शरीर कमजोर पड़ जाता है और धीरे धीरे वो क्या करता है कि संसार में खो जाता है। जो बिंदुसार था चंद्रगुप्त मौर्य का पुत्र था। एक जो चंद्रगुप्त मौर्य था उनको चाणक्य क्या करते थे कि बीष दिया करते थे। ठीक है, कहानी है, बीष दिया करते थे, इसलिए शत्रुओं से बचने के लिए कि यानी कोई भी दुश्मन अगर जहर दे तो उससे बचा जा सके। एक दिन ऐसा हुआ कि रानी जो दुर्धरा, जो बिंदुसार की पत्नी है, उसको ज़्यादा विष उस दिन दे दिया गया, जिसके कारण वो मरने वाली थी। कहा जाता है कि चाणक्य ने पेट को फाड़ करके बिंदुसार को निकाला और बिंदुसार पैदा हुआ। उसके माथे पे बिंदु का निशान था, इसीलिए उसका नाम बिंदुसार रखा गया। ठीक है, ये जो इनकी माता दुर्धरा जो है, कहा जाता है कि घनानंद की बहन थी, कहीं कहीं बोलता है कि घनानंद की पुत्री थी। ठीक है, अब बिंदुसार का समय है, बिंदुसार का समय दो सौ अंठानवे बीसी से लेके दो सौ तिहत्तर बीसी तक बिंदुसार मगध की राजगद्दी पर बैठे। ठीक है, यूनानियों ने इन्हें अमित्र चेटस या अमित्र घात कहा है, जिसका अर्थ होता है शत्रुओं का, जिसका अर्थ होता है शत्रुओं का नाश करने वाला। ठीक है, इस समय में एक घटना यह होती है कि तक्षशिला के अमात्यों द्वारा, तक्षशिला के अमात्यों द्वारा विद्रोह होता है, जिसको दबाने के लिए एक पुत्र थे अशोक, जो कि उज्जैन के प्रशासक थे, उज्जैन के प्रशासक थे, उसे बिंदुसार ने तक्षशिला भेजा। अशोक ने उस विद्रोह को दबा दिया। उसके बाद फिर विद्रोह वहां पे शुरू हुआ, पर इस बार अशोक नहीं गया, उसका बड़ा भाई सुसीम या सुमन उसको बोला जाता था, वह तक्षशिला का विद्रोह को दबाने के लिए जाता है। ठीक है, इसके समय में बिंदुसार के समय में सीरिया का शासक हैं, सीरिया के शासक एंटियोकस प्रथम ने डायमेकस नामक राजदूत बिंदुसार के दरबार में भेजा। तो ये आपको याद कर लेना है कि डायमे, डायमेकस नामक राजदूत किसके दरबार में आया था। ऑप्शन आपको दे देगा तो आपको बनाना है बिंदुसार, बिंबिसार नहीं, बिंबिसार हर एक वंश का सम्राट है और ये मौर्य वंश का सम्राट है। ठीक है, बिंदुसार ने सीरिया शासक से तीन वस्तुओं की मांग की। ठीक है, पहला अंगूरी मदिरा, दूसरा अंजीर और तीसरा दार्शनिक। ठीक है, एंटियोकस प्रथम ने दार्शनिक को छोड़कर अंगूरी मदिरा और अंजीर बिंदुसार के दरबार में भिजवाया था, जिसका वर्णन एथीनियस ने किया है। ठीक है, अपने पुस्तक में वर्णन एथीनियस ने किया है। उसके बाद मिस्र के शासक टोलमी टू फिलाडेल्फस ने डायनोसिस नामक राजदूत बिंदुसार के दरबार में भेजा। ठीक है, तो ये भी आपको याद रखना है कि डायनोसिस किसके दरबार में आया था? तो बिंदुसार के दरबार में आया था। कौन कौन आए थे? दो व्यक्ति थे, एक डायनो डायनोसियस एगो डायनोसिस। दो राजदूत बिंदुसार के दरबार में आए थे। और वहीं पूछेगा कि सर्वप्रथम राजदूत किसके दरबार में आया था? नानी राजपूत, तो वो हो जाएगा मेगास्थनीज चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में आया था। पहला राजदूत था जो कि भारत आया था। ठीक है, बिंदुसार ना तो बौद्ध धर्म का अनुयायी था और ना ही जैन धर्म का अनुयायी था। ये जैन धर्म में ही आजीवक मखली गोसाल थे जो जैन धर्म को छोड़कर ही एक नया संप्रदाय की स्थापना किए थे, आजीवक संप्रदाय की स्थापना किए थे, उन्हीं का अनुयायी था, जिसके गुरु थे पिंगलवस, जिससे बिंदुसार का मधुर संबंध था। ठीक है, उसके बाद हम आएंगे अशोक के बारे में पढ़ लेते हैं कुछ बौद्ध ग्रंथ। देखिए अशोक यहाँ पे बिंदुसार दो सौ अंठानवे बीसी से दो सौ तिहत्तर बीसी तक साम्राज्य मगध के गद्दी पे बैठा रहता है। चार वर्ष अशोक को मौर्य सिंहासन प्राप्त करने में लग जाता है। ठीक है, और ये क्या करता है कि चार वर्षों के बाद ये जाकर दो सौ उनहत्तर बीसी में मगध की गद्दी पे बैठता है और दो सौ बत्तीस बीसी तक, दो सौ उनहत्तर बीसी से लेकर दो सौ बत्तीस ईस्वी तक बीसी तक मगध पे शासन करता है। ठीक है, बौद्ध ग्रंथ दीपवंश और महावंश के अनुसार बिंदुसार की कितनी पत्नियां थी? तो बिंदुसार की सोलह रानियां थी। बिंदुसार के सोलह रानियों में से एक सौ एक पुत्र उत्पन्न हुए थे। ठीक है, जिसमें अशोक ने निन्यानवे भाइयों का हत्या करके मगध की गद्दी पर बैठा था, जिसमें एक सगा भाई उसका था विगताशोक। ठीक है, कितने भाइयों का हत्या किया था? निन्यानवे भाइयों का। श्रीलंकाई ग्रंथ के अनुसार हमको, महावंश दीपवंश के अनुसार हमको पता चलता है। ठीक है, अशोक की मां का नाम था सुभद्रांगी। ये अशोक दानमाला ग्रंथ में है। और एक नाम था धर्मा, महाबोधि वंश, बौद्ध ग्रंथ महाबोधि वंश में बताया गया है कि अशोक की मां का नाम धर्मा था। ठीक है, अशोक की पत्नियां थी, पहली थी असंघमित्रा, महादेवी, पद्मावती, तिष्यरक्षिता और कारुवाकी। कौशाम्बी अभिलेख में चर्चा है कि अशोक की पत्नी कारुवाकी है। ठीक है, उस अभिलेख में केवल एक पत्नी का उल्लेख है। ठीक है, अशोक सबसे ज्यादा प्रेम इसी से करता था। किससे? कारुवाकी से अशोक सबसे ज्यादा प्रभावित था। ठीक है, इसी का एक पुत्र हुआ तीवर। ठीक है, इसका पुत्र एक तीवर हुआ। इसकी पुत्रियों में संघमित्रा और चारुमती। यही संघमित्रा तथा इसके पुत्र में महेंद्र कुणाल में संघमित्रा और महेंद्र को श्रीलंका में बौद्ध धर्म का प्रचार करने के लिए अशोक भेजता है। ठीक है दोस्तों, हम अशोक के बारे में जो बेसिक इंफॉर्मेशन था वो बता दिए। अब जो शिलालेख जो होगा अशोक के बारे में, गुहा लेख, स्तंभ लेख इत्यादि के बारे में हम अगले क्लास में, अगले लेक्चर में चर्चा करेंगे। दोस्तों लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें। नमस्कार।